नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपके अपने YouTube channel the English club में। और हम लोग प्रीपोजिशन की एक्सरसाइज को देख रहे हैं। प्रैक्टिस सेट हमारा एक्सरसाइज वो है आपका सिक्स। अब तक हम लोगों ने वन टू फाइव देखा है, बहुत सारे फिक्स्ड प्रीपोजिशन को देखा है, फ्रेजल वर्ब्स को देखा है, और आज हम लोग देखेंगे एक्सरसाइज सिक्स को। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला सवाल है, आसान है दोस्तों क्योंकि हमारे पास ऑप्शन है, और इसके पहले जो हम एक्सरसाइज देख रहे थे वो विदाउट ऑप्शन था। तो सेंटेंस पहला है, you are advise to learn this lesson word word, word to word, word for word, by और क्या होता है? तो आपने इडियम एक सुना होगा, word for tit for tat, ठीक है ना। आपको ऐसा एडवाइस दिया जाता है कि इस चैप्टर को वर्ड फॉर वर्ड निश्चित तौर पर क्या कर लेना चाहिए, लर्न कर लेना चाहिए, सीख लेना चाहिए, ताकि कोई भी चीज़ आपको छूटे, ठीक है ना। और Tagore was awarded Nobel Prize in literature for literature. क्या बात है, कितनी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, याद रखना है। इसमें जो हम प्रीपोजिशन इस्तेमाल करते हैं, Rabindranath Tagore was awarded the Nobel Prize for literature in 19। यदि ऐसा क्वेश्चन रहता ईयर, तब उसके पहले इन लगा देते, लेकिन जब किसके लिए, तो साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य में इनको हिंदी में होगा कि साहित्य में उनको 1913 ईस्वी में नोबेल प्राइज को, नोबेल प्राइज दिया गया था सर रविंद्रनाथ टैगोर को, ठीक है ना, गुरुदेव जिनको कहते हैं। और इनकी वह बुक का नाम था जिसका नाम था गीतांजलि। और ये गीतांजलि में 111 या कुछ और बहुत सारे हैं, 100 प्लस ही है दोस्तों जहाँ तक मुझे याद है। छोटी छोटी कविताएं हैं। 1911 ईस्वी में यह किताब लिखी गई थी, 12 में पब्लिश्ड हुई थी और 13 में इनको नोबेल प्राइज दिया गया। ये फर्स्ट एशियन थे, है ना, जिसको हम कह सकते हैं कि फर्स्ट नॉन यूरोपियन थे जिनको ये नोबेल प्राइज इतनी बड़ी उपलब्धि भारत को हाथ लगी। ये सत सत नमन है ऐसे हमारे ग्रेट पर्सनालिटी को, गुरुदेव सर रविंद्रनाथ टैगोर को, ठीक है ना, बंगाली पोएट थे दोस्तों। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे प्रीपोजिशन के पर्पज से वो हमारा क्या होगा, फोर होगा। इन कैसे लगेगा ये भी मैंने बता दिया। Cigarette, cigarette smoking injurious to, देखो हार्मफुल फॉर और टू, इंजूरियस टू, यहां पर तो हम गच्चा नहीं खा, याद रखेंगे, harmful for injurious to, cigarette smoking injurious to. यदि आपने किया तो आप समझ बहुत बड़ी गुनाह कर दिया है, ये आपके गलत। इंजूरियस को आप भूलिए नहीं, ये अपने बाद, ठीक है ना, कहता है कि स्मोकिंग सिगरेट, ठीक है ना, cigarette smoking, smoking cigarette actually होना चाहिए था, इज इंजूरियस टू हेल्थ, यानी स्वास्थ्य के लिए भाई धूम्रपान करना, स्मोकिंग करना वो क्या है, हानिकारक है, घातक है, फैटल है। We should quit, we should give up, we should what, give up our bad habits. ये हमें ध्यान देना, बैड हैबिट से हमें कोई भी एडिक्टेड नहीं होना। पढ़ते हैं अगले सवाल की ओर।
कहता है जो हमारा अगला क्वेश्चन है, only the blood stained road was a witness. कहता है ये ब्लड स्टेन्ड रोड, ब्लड स्टेन्ड का मतलब होता है खून से लथपथ, वाज ए विटनेस, एक हमारा गवाह था यार, एक प्रमाण था, एक प्रूफ था, भाई मैंने देखा है क्या वहां पर क्या हुई थी भाई, मर्डर हुई थी और वहां पर खून की निशानी है। ब्लैंक हिज एसैसिनेशन, उसके मर्डर का एक मात्र प्रमाण वही है, वो क्या है, खून से लथपथ या खून से भीगा हुआ वो रोड। तो जल्दी से बताएंगे witness of, witness to, witness at और हिम। तो देखो ऐसे ही गड़बड़ कर दिया दोस्तों, हम लोगों को करना है प्रीपोजिशन, प्रोनाउन कहाँ से आ गया, वो भी ऑब्जेक्टिव। अब हमारे पास तीन बच्चे हैं, ऑफ टू, टेन सेकेंड ही देंगे आपको ज़्यादा। विटनेस सब जल्दी से बता दीजिए, आ चुका होगा ये, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा आंसर विटनेस टू। उसके मर्डर का, एसेसिनेशन का मतलब मर्डर होता है दोस्तों, एसेसिनेट जो वर्ड इस्तेमाल करते हैं कोई पॉलिटिकल लीडर के लिए। द हाउस कंसिस्ट, ये तो मैंने बहुत पहले बता चुका कि कंसिस्ट अपने बाद ऑफ प्रीपोजिशन लेता है, ठीक है ना। The house consist of five rooms, यह जो घर में पांच रूम है, ऑल ऑफ देम लीडिंग, तो अब ऐसे ही मिलाओ, पहला ऑफ है, ठीक है, तो बाबू देखो सब में ऑफ है शुरुआत, वाह, तो अभी नहीं क्लियर कर सकते हो। नो प्रीपोजिशन खत्म हो गया, क्यों? क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी ऑफ है, तो no preposition. In the hall, toward the hall. अब ऐसे ही देखो लीड कहाँ करता है, लीड होता है क्या, नेतृत्व करना, तो नेतृत्व किधर की ओर, लीडिंग क्या होता है, डायरेक्शन देता है ना, तो डायरेक्शन के लिए इन टू नहीं, इन नहीं, राइट आंसर हमारा हो जाएगा towards. The house consist of five rooms, all of them leading towards the hall. ये घर जो है पांच कमरे का है और पांचों कमरे जो है हॉल के तरफ है, ठीक है ना। The climate is not conducive blank health, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, ये बिल्कुल इंटरेस्टिंग, ध्यान दोगे। विद, फॉर, इन, टू, जल्दी से हमें बताओगे राइट आंसर। तो कंड्यूसिव जो होता है वन सेकेंड जल्दी बताओगे, विद नहीं दोस्तों, इन सर ये भी नहीं, फॉर सर नहीं, टू हेल्थ, याद रखोगे। कंड्यूसिव क्या है, टू प्रीपोजिशन लेगा। ये क्लाइमेट जो है अच्छे हेल्थ के लिए कंड्यूसिव नहीं है। सारा टायर्ड, सॉरी हाँ नॉट टायर्ड है दोस्तों, टाइड है। टाई का मतलब दोस्तों बांधना, टाई मीन्स बांधना, अनटाई का मतलब खोलना, राइट। टाई अनटाई आपने जरूर, कॉमन वर्ड है, दोनों के दोनों वर्ब हैं हमारे parts of. Sarah tied the cow, Sarah ने गाय को क्या कर दिया जी, बांध दिया, विद ए रोप, एक रस्सी से, क्या क्या कहाँ पर जी, ए ट्री के साथ, टू ए अगेंस्ट, जल्दी से बताओगे साथ में क्या, साथ में क्या होना जल्दी से हुआ नंबर हमारा। सारा ने गाय को रस्सी के सहारे एक पेड़ से क्या कर दी है, बांध दी है। राइट आंसर हमारा बनेगा, वो बनेगा दोस्तों हमारा टू प्रीपोजिशन। द राजपूत्स, राजपूत्स कहने का मतलब है कि जो राजपूत घराने हैं या जो राजपूत लोग हैं, जो हमारे किंग्स हुए, जैसे महाराणा प्रताप को आपने राजपूत किंग के रूप में जानते हैं, बहुत इन्होंने क्या शक्तिशाली तरीके से लड़ा और कभी उन्होंने गुलामी को स्वीकारा नहीं। महाराणा प्रताप को हम लोग जानते हैं, वीर बहादुर साहसी, ठीक है ना, दिलेर नेचर के हम कह सकते हैं। The Rajputs always fought blank the last, the Rajputs always fought up to the last man, till the last man, to the last man. ध्यान दो यहाँ पर एट जो क्वेश्चन हमको कैसे, ठीक है, fought to the up to तो होगा नहीं यार, टिल अनटिल तक तो होगा ना, फॉर नहीं, तो ऑप्शन वन से दिस अलमीरा, अलमीरा आपके घर में होंगे जिस पर आप कुछ गुड्स वगैरह सामान रखते हो। दिस अलमीरा is made of, this are made of of क्या, iron, but curd is made from. देखो अब यहाँ पर कॉन्सेप्ट मैं समझाऊँगा कि सर फ्रॉम क्यों हुआ और हमारा ऑफ क्यों, ऑप्शन नंबर हमारा बी क्यों करेक्ट हुआ। ये गलत है, सी भी गलत है, क्यों सर हमारा पहला पहला में फ्रॉम क्यों नहीं। ध्यान दो दोस्तों, जब कोई कंपोजिशन होता, कंपोजिशन, कंपोजिशन मैं समझाता हूं दोस्तों, यानी कि जब कोई कंपोजिशन होता है, यानी कोई चीज किससे बना हुआ, तो हम वहां पर कंपोजिशन के लिए ऑफ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। और हमारे पास कोई फिजिकल चेंज है, यानी कि वो चीज उसका अस्तित्व में दिखाई दे रहा है, जैसे the chair is made up of what, plastic. तो ऑफ क्यों हुआ? क्योंकि चेयर का कंपोजिशन है प्लास्टिक, यानी कि जो प्लास्टिक जो है उस चेयर के फॉर्म में भी दिखाई दे रहा है। लेकिन जब हम केमिकल चेंज की बात करें, ठीक है, केमिकल चेंज, जब केमिकल चेंज क्या होता है तो दो जो हमारे प्रोडक्ट होते हैं वो पूरी तरीका से चेंज हो जाते हैं, तो वहां पर हम फ्रॉम इस्तेमाल करते हैं। जैसे एग्जांपल मैं करा के दिखाता हूं, the paper is made of और फ्रॉम बम्बूज। डेफिनेटली दोस्तों फ्रॉम इस्तेमाल करते हैं। क्यों? क्योंकि अब जो है उस पेपर में बम्बू का अस्तित्व नहीं, तो but the curd is made of milk करेंगे तो गलत हो जाएगा। यहां पर जो राइट आंसर बनेंगे दोस्तों हम हो जाएगा, यानी द अलमीरा is made of of iron. अलमीरा तो आयरन का बना हुआ है, लेकिन जो कर्ड है वह किससे बना हुआ है? वो दूध से बना। ऑप्शन जो हमारा होगा वो आपका बी करेक्ट हो जाएगा, है ना। याद रखेंगे हमारा ऑफ और question number in the dark. अब इसमें यार कुछ नहीं करना है, रात में he knocked at the wall. Knocked याद रखो ना हमेशा एट प्रीपोजिशन, इसमें हमें कोई कंफ्यूजन नहीं होता। लेकिन नॉक जो है अपने बाद आपने बता दिया सर कि एट प्रीपोजिशन क्या है, तो क्या सर दीवार को हम लोग नॉक, दरवाजा होता तब तो सर हम मान लेते द डोर विंडो होता तब तो हमारा करेक्ट हो जाता। हाल है तो एट हो गया। आपको लगता होगा ना तो कि यही तो मैं बताना चाहता हूं, मेरे वीडियो की यही खासियत होती है, तो हम लोग कॉन्सेप्ट पर जाकर वर्क करते हैं। अब यहां पर हमको समझना है कि at knocked at the door, यानी नॉक करते हैं जब किसी समथिंग होगा जिसमें डोर, लेकिन ये वाल को तो ये कोई है, तो अब यानी कि उसने दीवार के अगेंस्ट जाकर के वो रात में क्या किया है, नॉक किया है, खटखटा है। तो जब डोर हो विंडो हो तब एट इस्तेमाल करेंगे, जब वाल है यानी 10 का जो राइट आंसर हमारा बनेगा दोस्तों बिल्कुल ही आप सोचो। और क्वेश्चन नंबर और भी है पास, चलिए अब मैं हमारे पास और क्वेश्चंस है, ठीक है, और मैं उसको प्रैक्टिस करता हूँ फटाफट। अब हमारे पास दो ही क्वेश्चंस बने हैं एक अगला जो क्वेश्चन पास, माय फ्रेंड्स फादर डाइड। देखो दोस्तों मैंने डाई का कॉन्सेप्ट फिर समझा देता हूँ। डाई का कॉन्सेप्ट, डाई के साथ हमारा ऑफ लेता है दोस्तों जब उसके बाद कोई डी का नाम हो, जैसे ही डाइड ऑफ कोलेरा। डाई के साथ दोस्तों हम फ्रॉम इस्तेमाल करते हैं जब दोस्तों हमारे पास क्या हो, कोई कॉज हो, इस कारण से मरा। डाइड के लिए हम फॉर इस्तेमाल करते हैं दोस्तों जब कोई व्यक्ति अपनी सोसाइटी, अपनी नेशन, अपनी कंट्री के लिए, जैसे कि हमारे सोल्जर्स लोग है ना, सोसाइटी नेशन के लिए, तो हम फॉर इस्तेमाल, ठीक है। माय फ्रेंड्स फादर, मेरे दोस्त के जो पिता वो कैंसर से मर गए। आपको पता चल गया कि cancer this is a name of a disease, तो बाई नहीं होगा, फ्रॉम नहीं होगा, विद नहीं होगा। राइट आंसर हमारा यानी option number B. Many people है। अब यहां पर हंगर, यदि आपने ऑफ कर दिया तो यहां पर तो आप, यानी हंगर क्या है दोस्तों, एक कॉज है, रीजन है, किस कारण से मरा है। देखिए जब रीजन के लिए क्या हम इस्तेमाल करते हैं, राइट आंसर बनेगा हमारा बी बन जाएगा, यानी 11 और 12 दोनों ही क्वेश्चंस में पास आंसर। दोस्तों ये था एक्सरसाइज हमारा 6, सिर्फ और सिर्फ 12 क्वेश्चन थे, लेकिन क्या मैंने 12 ही क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट को डिस्कस किया? The answer should be negative. No friends, answer आपका निगेटिव होना चाहिए। मैंने 12 क्वेश्चंस थे, मैंने इससे दोगुने कॉन्सेप्ट आपको, तीन तो मैंने यहीं पर आपको कॉन्सेप्ट, ठीक है ना। The soldier died blank country, तो आंसर होना चाहिए फॉर his country, for their. ठीक है दोस्तों, वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों के बीच लाइक कर देंगे, चैनल पर नए होंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक्सरसाइज 7 के, के साथ। तब तक के लिए आपको नमस्कार, जय हिंद।